इस वीडियो में हम करेंगे क्लास टेंथ के मैथ का chapter eight exercise 8.1 question number seven. Question number seven है if cot theta equal to seven upon eight evaluate first और सेकंड पार्ट हमें दे रखा है। तो हमें गिवन क्या है, बस cot theta equal to seven upon eight. तो पहले तो आपको ये लिखना है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो कॉट का क्या होता है, कॉट थीटा होता है हमारा बी अपॉन पी, और क्वेश्चन में क्या गिवन है सेवन अपॉन एट है ना, तो बेस है सेवन, परपेंडिकुलर है एट, आ गया था ना, ठीक है। अब पहले हम बना लेते हैं डायग्राम। ये बना लिया मैंने diagram, A B C, base क्या है हमारा सेवन है, सेवन के परपेंडिकुलर हमारा एट है, एट के हमें निकालना है ये हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस कैसे निकालेंगे, फॉर्मूले से। कौन सा फॉर्मूला है, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम से निकालेंगे, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम होती है हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हमें हाइपोटेनियस ही निकालना है, तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर यानी कि हाइपोटेनियस क्या है, ए सी हाइपोटेनियस, यानी कि ए सी का स्क्वायर इक्वल टू बेस क्या है, ए बी है, ए बी की जगह पे क्या है सेवन, सेवन के स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर एट के, तो एट के स्क्वायर। ए सी का square equal to seven seven जा फोर्टी नाइन के स्क्वायर प्लस एट एट जा sixty four, sixty four के स्क्वायर। ए सी का square equal to under root one one three के थ्री के square. A C equal to under root one one three के, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। तो ये देख सकते हो ए सी कितना आया अंडर रूट वन वन थ्री के, है ना, वन वन थ्री के आया। हम लिख देंगे यहाँ पर अंडर रूट वन वन थ्री के, हमारी हाइपोटेनस में निकली। अब हमें फाइंड क्या करना है वो देखते हैं। अब हमें फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट हमें दे रखा है, क्या फाइंड करना है हमें, one minus one plus sine theta, one minus sine theta, one plus cos theta, one minus cos theta. अब देख सकते हो अब क्या है, sine theta sine theta cos theta cos theta, बस हमें फॉर्मूला पुट करना है और उसमें वैल्यूज पुट करनी है, हमारा आंसर आते जाएगा। तो देखते हैं अब इसको नेक्स्ट पेज में करते हैं। अब इसे तो फिर से हम लिख लेते हैं पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। अब पहला हम एक फ़र्स्ट पार्ट हम आंसर करते हैं इसका। तो पहले क्या है, वन माइनस साइन थीटा है है ना, साइन वन प्लस है, sorry one plus sine theta है। तो साइन थीटा क्या होता है, पी अपॉन एच होता है, है ना। साइन थीटा क्या होता है, पी अपॉन एच होता है। तो ट्रायंगल में जो था, जैसे कि मैं यहाँ पर दोबारा ट्रायंगल बना देता हूँ, ए बी सी, हमें साइन थीटा निकालना, ये कितना था, ये था हमारा सेवन के एट के under root one one three के, है ना। तो साइन थीटा होता है पी अपॉन एच, तो पी क्या है, परपेंडिकुलर एट है, H hypotenuse one under root one hundred thirteen के है। तो बस इसको ऐसे ही लिखना है और हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको लिखते हैं वन। तो लेकिन इसको करने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक फॉर्मूला यूज करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दोबारा वही क्वेश्चन लिख देता हूँ, साइन थीटा अपॉन में one plus cos theta bracket one minus cos theta, ठीक है। तो अब देखो एक फॉर्मूला होता है A plus B A minus B, ठीक है। इसका क्या होता है, इसका होता है ए का स्क्वायर होता है और बी का स्क्वायर होता है, यानी कि वन का स्क्वायर माइनस, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होगा, साइन का स्क्वायर अपॉन ये भी होगा A plus B A minus B. इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए का स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर प्लस माइनस माइनस का साइन आएगा कॉस का स्क्वायर, ये होता है। तो मैंने आपको साइन का बता दिया, साइन का क्या होता है, पी अपॉन एच, पी ये रहा, एच ये रहा। कॉस का क्या फॉर्मूला होता है, B upon H, B seven है, हाइपोटेनस क्या है, हाइपोटेनस, हाइपोटेनस हमारी वन वन थ्री के है, अंडर रूट में वन हंड्रेड थर्टीन के है, तो उसको भी हम निकाल लेंगे। तो चलिए इसको क्वेश्चन को करते हैं कंप्लीट। तो यहाँ पर वन का स्क्वायर होगा तो ये तो वन ही लिखा जाएगा, minus, minus sixty four upon one one three upon, अब देख सकते हो यहाँ पर साइन था परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, मैंने एट का स्क्वायर, क्योंकि साइन स्क्वायर है तो एट का स्क्वायर कर दिया तो हो गया सिक्सटी फोर, और ये क्या हाइपोटेनस वन वन थ्री के one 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 hundred thirteen के का स्क्वायर करा तो अंडर रूट हट गया हमारा, ये आ गया, और के से के कैंसिल हो गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर तो मैंने डायरेक्ट कर दिया, मैं यहाँ पर आपको एक एक स्टेप दिखाता हूँ। कॉस स्क्वायर थीटा का बी अपॉन एच होता है, बी क्या है सेवन, तो सेवन के upon hypotenuse under root one one three के। अब इसका क्या होगा, स्क्वायर होगा, क्योंकि मैं इसको डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर रहा, ठीक है, आपको दिखा रहा हूँ। के से के कैंसिल कर दिया, ठीक है, तो one minus sixty four upon one one hundred thirteen upon one minus seven, अब सेवन का ये स्क्वायर है ना पूरे का, तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और वन वन थ्री ये अंडर रूट हट जाएगा तो वन हंड्रेड थर्टीन आ गया, ठीक है। इसके आगे सॉल्व करते हैं, तो ये आएगा one hundred thirteen minus sixty four upon one hundred thirteen minus forty nine equal to forty nine upon sixty four. इसी के साथ हमारे फर्स्ट पार्ट हो गया खत्म। अब हम करते हैं अपना सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट हमें क्या दे रखा है? सेकंड पार्ट बहुत ईजी है, कॉट स्क्वायर थीटा बताना है, ठीक है, कॉट स्क्वायर थीटा। तो आपको जैसे कि पता है पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, तो कॉट स्क्वायर क्या होता है, कॉट क्या होता है, cot theta B upon P होता है, बी अपॉन पी होता है, यानी कि बी अपॉन पी, और उसका क्या करना है, बस स्क्वायर करना है, यानी कि इन दोनों का स्क्वायर करना है, ठीक है। बेस क्या है हमारा, बेस है हमारा सेवन के, परपेंडिकुलर क्या है एट के का स्क्वायर करना है, इक्वल टू के से के कैंसिल हो जाएगा, सेवन सेवन जो फोर्टी नाइन, एट एट जो सिक्सटी फोर, आ गया हमारा आंसर यही forty nine upon sixty four. इसके साथ हमारा आंसर खत्म हुआ। So thank you for watching this video, like share subscribe my channel for more updates.